मध्य रेल के नागपुर स्टेशन के बाहर के पुराने कोच का उपयोग कर उसे रेस्टोरेंट बना दिया है। इसे रेस्टोरेंट ऑन व्हील्स नाम दिया गया है। इस रेस्टोरेंट को स्थानीय संस्कृति के आधार पर डेकोरेट किया गया है। नमकीन व मिठाई के लिए मशहूर हल्दीराम ने इस रेल कोच में अपना रेस्टोरेंट खोला है। इसे हल्दीराम एक्सप्रेस रेस्टोरेंट के नाम से भी जाना जाएगा। रेस्टोरेंट में एक शानदार डाइनिंग हॉल बनाया गया है। इसमें नॉर्थ और साउथ इंडियन सहित सब तरह की डिशेज भी उपलब्ध रहेंगी। हल्दीराम ग्रुप के प्रबंधक संचालक राजेंद्र कुमार अग्रवाल ने हल्दीराम एक्सप्रेस रेस्टोरेंट का शुभारंभ किया है। नागपुर रेलवे स्टेशन के पश्चिमी प्रवेश द्वार के निकट एक कोच में शुरू हल्दीराम एक्सप्रेस रेस्टोरेंट में 40 लोगों की बैठने की व्यवस्था है। रेस्टोरेंट के संचालक नीरज अग्रवाल ने बताया कि रेल परिवहन के शुरुआती दिनों में ट्रेन में ही खान पान व अन्य आवश्यक सभी प्रकार की सुविधाएँ उपलब्ध रहती थीं। रेस्टोरेंट में sweet corner, softy corner, pack नमकीन आदि की व्यवस्था की गई है। साथ ही भोजन थाली, अल्पाहार आदि 24 घंटे उपलब्ध रहेंगे। रेस्टोरेंट में बावन कर्मचारी तीन पाली में काम करेंगे। रात के तीन बजे भी आइसक्रीम, भारतीय व्यंजन, मिठाई व अन्य खान पान की सामग्री उपलब्ध रहेगी। इस रेस्टोरेंट में आपको रेलवे के शुरुआती दिनों में जो कोच उपयोग किए जाते हैं उनका अनुभव मिलेगा। इसमें पुरानी ट्रेन में मौजूद रहने वाले शाही संसाधनों का लुत्फ उठाने जैसा अनुभव मिलेगा। युवाओं को इस अनुभव से रूबरू कराने के लिए ट्रेन की कोच में रेस्टोरेंट तैयार किया गया है। नीरज अग्रवाल ने बताया कि रेस्टोरेंट न सिर्फ शहरी लोगों के लिए बल्कि यात्रियों के लिए भी बेहद उपयोगी साबित होगा। ऐसे वीडियोस के लिए वीडियो को लाइक, शेयर, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।